नमस्कार, मैं हूं rangeela 2.0 का आवाज में आप देख रहे हैं zee 2.0 फेसबुक पेज और YouTube channel. यह स्थान है आंध्र प्रदेश के कड़पा जिला में। कड़पा जिला सबसे बड़ा क्षेत्र है। कड़पा जिला के अंदर नहीं बल्कि पूरा आंध्र प्रदेश के एरिया में बहुत बड़ी पहाड़ है। सबसे बड़ी बात है कि ये जो पीछे मकान जो देख रहे हैं ना, यहाँ के सरकार ने जो इंदिरा आवास देता है, प्रधानमंत्री आवास योजना जो देते हैं, वो योजना के साथ साथ जमीन भी देते हैं। जमीन भी देते हैं। जमीन कितना देते हैं, ये जो पूरा कॉलोनी देख रहे हैं ना, ये साढ़े चार हजार से ऊपर है मकान। जमीन की क्षेत्र है बीस, बीस बाय इक्कीस, बीस बाय इक्कीस। एक है गेस्ट रूम और एक है फैमिली रूम, एक है किचन और एक जीना है, जीना के अंदर टॉयलेट बाथरूम अच्छे से एडजस्ट हो जाता है। तो हम यही कहना चाहते हैं बिहार के जो गृह मंत्री हैं और जो भी छोटे बड़े नेता अभिनेता हैं, उनसे ये कहना चाहते हैं कि अपना बिहार में एक पहाड़ है जो कि मुंगेर से स्टार्ट होता है, जमुई लखीसराय इस एरिया इलाके क्षेत्रों में सबसे प्राचीन भूमि है ऋषिकुंड। ऋषिकुंड में आपने सुने हैं कि एक बार वहाँ पर बहुत सारा आदमी की जुटौनी किया था भूमि ग्रहण के लिए, लेकिन वहाँ की पुलिस प्रशासन आदेशा निर्देशानुसार से उस स्थान को छोड़ करके भागना पड़ा, जो कि दूर दूर से आए थे अदर जिला से। वो सक्सेस नहीं हो पाया। किसी धूर्तबाज नेता अभिनेता के चक्कर में, वोट बैलेंस बनाने के चक्कर में ये सब काम किया था, जो कि हम भी उस भूमि ग्रहण में हिस्सा हुए थे। हम बिहार के मुख्यमंत्री और छोटे बड़े कई नेता अभिनेता से ये कहना चाहते हैं, अगर प्रधानमंत्री योजना के तहत जो सरकारी घर वितरण करते हैं वो अगर क्षेत्र ऋषिकुंड में दिया जाए, उस एरिया इलाके क्षेत्रों में भूमि दिया जाए और साथ में मकान बनवाया जाए, तो वहाँ पर नक्सलाइट एरिया जो है मार काट दंगा फसाद जो बार बार घटना दुर्घटना होती रहती है, ये सब समस्या दूर होगा। समस्या दूर होने के साथ साथ उस एरिया इलाके क्षेत्रों में घनी आबादी होगा। आबादी होने के साथ साथ उस एरिया में परिचलन आवागमन परिचलन गतिविधि शुरू हो जाएगा। एक दिन चढ़िया बन जाएगा, उस एरिया में काफ़ी बिजनेस होने की धंधा शुरू हो जाएगा। धंधा के साथ साथ उस ऋषि कुंड की जो प्राचीन भूमि है, हमारे ऋषि मुनियों और सीता माँ की, जो कि सीता सीताकुंड और ऋषिकुंड दोनों आसपास में है, इस एरिया की ज़्यादा महत्व बढ़ेगा। मुंगेर जमालपुर के पहाड़ अगर चालू कर देगा सिर्फ चालू कर देगा इंदिरा आवास, प्रधानमंत्री आवास योजना की जो भी घर मकान बनेगा तो उसी पहाड़ से पत्थर जाएगा, उसी पहाड़ से पत्थर जाएगा तो ईंट का और गिट्टी का, कंक्रीट का रेट डाउन होगा, कम से कम खर्चा में अच्छा मकान बनेगा। अगर इन बातों को पूरा हो जाता है तो बिहार की दुख दलिद्दर सारा दूर हो जाएगा। दुख दलिद्दर दूर के साथ साथ वहाँ की पहाड़ों की रौनक बढ़ जाएगी। उस एरिया की जो नेता अभिनेता है उसका इतिहास के पहले पन्ने के फ्रंट में नाम आएगा। अगर ये चीज़ हो जाए तो हम इन बातों के लिए बहुत खुशी हैं। देखिए, हम आए थे अपने मिशन पर, लेकिन इस कल्चर को मैंने समझा। कल्चर को समझने के साथ साथ इन बातों को आपके साथ शेयर कर रहे हैं। हम जहाँ पर हैं ये है करपा जिला के Jagan colony, जो कि चार हजार से चार हजार पाँच हजार ये कॉलोनी है। ये कॉलोनी की एरिया एक, एक व्यक्ति का जो मकान का जो एरिया है बाईस बाय इक्कीस है, जो कि खूब सुंदर मकान है। फैमिली के लिए भी हो सकता है, किसी रूम किराएदार के लिए भी अच्छे हो सकता है। यहाँ पर इस कॉलोनी के अलावे जो हम मार्केट जाते हैं, कभी-कभी आपको video दिखाए हैं स्टेडियम का, कभी-कभी दिखाए हैं इस क्रिकेट का जो ट्रेनिंग सेंटर होता है ना, वो ट्रेनिंग सेंटर है, रेलवे है, हाईवे है। हाईवे बहुत जिसको कहते हैं ना बाईपास, एक तीन गड़ी वाहन चलती है। तो ये सब सारी सुविधा है। बगल में पहाड़ है, हम कुछ video के माध्यम से दिखाए हैं। इस जिला के अंदर बहुत बड़ी डैम है, वो डैम का video दिखाए हैं। चलते हैं, फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जी 2.0 के साथ इतना सा।